Hello friends, welcome to my channel Truth of Share Market. So discuss कर लेते हैं Nifty bank Nifty for 11th August 2023 Friday के लिए। डेटा काफ़ी नेगेटिव बिल्ड किया है बिग प्लेयर ने, देखना होगा कल क्या होगा, है ना। First of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link, WhatsApp number given है, सो प्लीज़ ज्वाइन कर लें Telegram. And for any kind of queries you can directly contact me. Start करते हैं विद बिग प्लेयर डेटा, ठीक है। फिर इसके बाद हम चार्ट डिस्कस करेंगे and then option chain and फिर फाइनल कंक्लूजन। तो बात करें FII डेटा की, तो FII ने कैश मार्केट में बाय किया है, नो डाउट, DIIs ने भी बाय किया, FII ने भी बाय किया, बट प्रॉब्लम कहाँ है, इंडेक्स फ्यूचर में FII ने 1100 करोड़ की सेलिंग की है, यानी शॉर्ट टर्म के लिए बियरिश है, है ना। इंडेक्स ऑप्शन में इन्होंने सेलिंग की है 2555 करोड़ की, ठीक है। स्टॉक फ्यूचर में देखो 5000 करोड़ की सेलिंग की है, ठीक है। तो यानी 5000, 1000 यानी 6000 करोड़ की सेलिंग की है और थोड़ा बहुत हेज कर रखा है इसे विद इंडेक्स ऑप्शन, ठीक है। स्टॉक ऑप्शन में भी इनकी सेलिंग है। तो अल्टीमेटली अगर मैं देखूं तो शॉर्ट टर्म में ये और ये तो डायरेक्टली इम्पेक्ट करते हैं मार्केट को, है ना। ये हो सकता है इन्होंने क्या सेल कर रखा है या किसी को हेज कर रखा है, है ना। मान लो आ, कोई क्वांटिटी इन्होंने सेल कर रही है, उसको साथ में किसी के साथ हेज कर रखा है, तो उसके लिए यूज़ हो जाएगी। तो 6000 करोड़ की सेलिंग एंड 2500 यानी 3500 करोड़ की सेलिंग अल्टीमेटली इन्होंने कर रखी, ठीक है। अगर ये हेज भी किया होगा तो, और अगर हेज नहीं किया होगा तो ये भी साथ में ऐड हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं कि इंडियन विक्स, तो विक्स हमारा 2.3% अप हुआ है आज। सेंसेक्स एंड Nifty 0.5%, 0.5% डाउन हुए हैं। तो डेटा यहाँ पर अगर हम देखें तो काफ़ी अच्छा नेगेटिव बिल्डअप हुआ है। चार्ट पे क्या पैटर्न निकल रहा है, अगर चार्ट की बात करें तो Nifty का अगर हम चार्ट देखें तो क्लोजिंग बेसिस पे अगर आप देखेंगे तो पिछले तीन दिन से इस लेवल को सस्टेन कर रहा था, कोशिश कर रहा था 19,550 के ऊपर क्लोज करने की, है ना। आज अगर हम बात करें यानी 570 के 575 के ऊपर को क्लोजिंग कर रहा था, बट आज अगर हम बात करें तो पाँच सौ उनचास यानी इन तीन दिन के लो के नीचे इसने क्लोजिंग दी है, ठीक है। नेक्स्ट लेवल क्या है इसके पास, तो नेक्स्ट लेवल अगर उन्नीस छः सौ, सॉरी चार सौ साठ, ये इंपॉर्टेंट लेवल है। मैक्सिमम मैक्सिमम अगर खींच लो तो उन्नीस चार सौ चालीस, ठीक है, चार सौ पैंतीस ले लेना, चालीस तक पिछली बार गया था, अड़तीस तक भी गया था, उन्नीस चार सौ पैंतीस के नीचे तो फिर अच्छा सा फॉल आपको देखने को मिलेगा, है ना। यहाँ से अभी क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं कि इसने ब्रेकडाउन दिया, कल भी ये अगर कंटिन्यूसली फॉल करता है, हो सकता है थोड़ा सा 576 के अराउंड अगर गैप अप भी ओपन हो तो छोटा सा स्टॉप लॉस 600 तक का स्टॉप लॉस लेके हम यहाँ सेल कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि ये क्या होता है कि जो गैप अप या गैप डाउन होता है, जनरली ये कोशिश करते हैं कि किसी न किसी लेवल पे ही कराएँ ताकि लोग कंफ्यूज ना रहें और वो या तो बाय करें या सेल करें और उस कन्फ्यूज़न का ये बेनिफिट उठा सकें, ठीक है। ये नहीं होता है रैंडम कहीं भी ओपन कराना, जो पर्टिकुलर सपोर्ट या रेजिस्टेंस होते हैं कोशिश करते हैं कि वहीं ओपन कराएं, ठीक है। जैसे ये सपोर्ट बिल्ड था तो अगले दिन यहीं ओपन करा लिया, ठीक है। ये रेजिस्टेंस अगर यहाँ बात करें, यहाँ रेजिस्टेंस था पहले, ये सपोर्ट था इनका पहले, तो उस टाइम पे यहाँ ओपन करा लिया था, ठीक है। ये सपोर्ट था तो यहाँ ओपन करा लिया था, ठीक है। तो इस वे में यहाँ अगर हम बात करें तो ये यहाँ पर इसने ओपन किया था तो वहीं इन्होंने अगले दिन ओपनिंग करा ली, ठीक है, इस वे में, है ना। तो अगर यहाँ पर भी ओपन हो तो हम नेगेटिव हो सकते हैं विद डेटा, बट हाँ स्मॉल एसएल के साथ, ज़्यादा बड़ा एसएल नहीं लेके चलना। अब बात कर लेते हैं क्या हम बुलिश हो सकते हैं। बिल्कुल हो सकते हैं अगर 640 के ऊपर ये सर्वाइव करें, उन्नीस छः सौ चालीस के ऊपर सर्वाइव करें तो आप बुलिश हो सकते हो, नो डाउट 700, क्योंकि ये सब ट्रैप हो जाएंगे और फिर आपको एक अच्छी रैली देखने को मिलेगी। बट उससे पहले बुलिश होना बेनिफिशियल नहीं है। अगर पाँच सौ छिहत्तर के ऊपर सर्वाइव करे तो 640 तक के लेवल के लिए आप 635 पे ही बुक कर लेना, 635 तक के लिए आप थोड़े से पॉइंट के लिए बुलिश हो सकते हैं, ठीक है। सिमिलर वे में अगर बात करें 535 के नीचे अगर ये सर्वाइव करता है तो फिर आपको 460 और 381 के लेवल निफ्टी में देखने को मिल सकते हैं। सो ये तो है ओवरऑल स्ट्रक्चर, ठीक है। अब बात कर लेते हैं Banknifty के चार्ट की। Banknifty का चार्ट क्या कह रहा है, तो Banknifty में अगर हम देखें तो देखो ये कप विद हैंडल, ठीक है, रिवर्सल है, ये इस पैटर्न के ब्रेकआउट पे खड़ा है, ठीक है। तो अब ये क्या है, ये पूरा पैटर्न आपका बियरिश है, ये बियरिश है। अगर ये इसको ब्रेक कर देता है तो आपको एक अच्छी खासी डाउनफॉल आपको देखने को मिलेगा, यानी नीचे जा रहा है बट क्लोजिंग नहीं हो रही है ना। अब अगर ये देखना है कि हाँ इसके नीचे अगर ये सर्वाइव करता है, नीचे जाता है फिर वापस आ जाता है एक दो कैंडल में, ठीक है, यानी वन आवर के कैंडल में भी नीचे सर्वाइव नहीं कर रहा। तो अगर ये नीचे जाने लगेगा तो फिर आपको ये चौवालीस हज़ार दो सौ का लेवल और तिरालीस हज़ार आठ सौ का लेवल, ये दो लेवल आपको देख सकते हैं। अगर ये यहाँ नीचे जाए तो 850 पे आप अपना प्रॉफिट बुक कर लेना, ठीक है। 826 लेवल है बट 850 पे आप बुक कर लेना, क्योंकि यहाँ पर अगर नीचे भी गया तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस होंगे रिवर्सल के, बट जाते टाइम अगर बुक करोगे तो काफ़ी अच्छी वैल्यूज़ मिलती हैं प्रीमियम की अगर ऑप्शन में हो तो, और अगर आते वक्त बुक करते हो सेम लेवल पे तो प्रीमियम काफ़ी डिके हो जाता है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ अगर जात अगर जाता रहे तो फिर आप जाते वक्त ही बुक कर लेना। ऊपर कब बुलिश हो सकते हैं हम, तो सेवन अगर थर्टी के ऊपर निकलता है, ठीक है, या एट हंड्रेड लेके चलो आप, एट हंड्रेड के ऊपर निकलता है तो फिर हम पैंतालीस हज़ार एक सौ के लिए बुलिश हो सकते हैं। एक सौ अगर टूटता है तो फिर मार्केट अच्छा रैली दे देगा आपको, ठीक है। पैंतालीस हज़ार एक सौ का लेवल टूटता है तो मार्केट में एक अच्छी रैली आपको दिखेगी, पैंतालीस चार सौ और पैंतालीस सात सौ, दो नेक्स्ट लेवल ये रहेंगे, ठीक है। बट यहाँ पर अगर आप एंट्री करें तो कोशिश करना पैंतालीस हज़ार पचास, पैंतालीस हज़ार के यहाँ बुक कर लें, क्योंकि एक सौ पे देखो कई कई दिन तक गया, बट हाँ तोड़ नहीं पाया, वापस रिवर्सल हो जाता है, तो इसलिए यहाँ इम्पोर्टेंट ये रहेगा। ये Banknifty का है, ये बियरिश पैटर्न बना हुआ है, स्ट्रक्चर पूरा बियरिश है। क्या हमारी Option Chain भी इसे सपोर्ट कर रही है, ठीक है, आपका डेटा सपोर्ट कर रहा है, चार्ट का इंडिकेशन सपोर्ट कर रहा है। अब लास्ट चीज़ है Option Chain. Option Chain क्या है, अगर हम 17 अगस्त, क्योंकि नेक्स्ट यही है, तो उसकी बात करें तो उन्नीस हज़ार पाँच सौ बयालीस पे आपका Nifty क्लोज हुआ है। एंड उसके बाद अगर मैं देखूं तो यहाँ अगर रेजिस्टेंस देखें तो उन्नीस हज़ार छः सौ पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बिल्ड हुआ है, ठीक है। उन्नीस हज़ार पाँच सौ पर भी, भी रेजिस्टेंस बिल्ड हुआ है, बट हाँ उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है। एंड उसके ऊपर उन्नीस हज़ार सात सौ पर भी आपका रेजिस्टेंस बिल्ड हो चुका है, ठीक है। कल ओपनिंग के बाद आपको यहाँ पे बिल्डअप चेक करने होंगे, इनका स्क्रीनशॉट ले लेना, ये आपको पता होना चाहिए कि आज ये है, कल इंक्रीज़ हो रहा है नहीं हो रहा, ठीक है, या किस वे में चेंजेस हो रहे हैं। यहाँ अगर मैं सपोर्ट की बात करूँ तो 500 स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, नो डाउट। ये टूटेगा तो फिर आपको 400 पे रुक, यानी 400 तक जा सकता है ईजीली, है ना। एंड then 300 फिर नेक्स्ट सपोर्ट है, बट ये दोनों इतने स्ट्रॉन्ग नहीं, ठीक है। बात मैं करूँ तो इसमें इम्पोर्टेंट क्या है, आप अगर देखेंगे इसमें कंप्लीट नहीं आ रहा था, बट उन्नीस हज़ार सी, ठीक है, यानी ये तो in the money, sorry out of the money call writer और पुट राइटर बैठते हैं क्योंकि सपोर्ट और रेजिस्टेंस बिल्ड होते हैं ना। बट इन द मनी यहाँ पर कॉल राइटर भी बैठा है, in the money put writer भी बैठा है। इवन अगर आप चेक करेंगे तो उन्नीस हज़ार का पे भी कॉल राइटर बैठा है। अब उन्नीस हज़ार पे कॉल राइटर बैठा है तो उसके लिए एज ए फ्यूचर वर्क करेगा ही, समझ लो। एक लाख क्वांटिटी, एक लाख यानी वहाँ ओपन इंटरेस्ट डेवलप हुए हैं आज के लिए। तो अगर वहाँ पर ये फ्यूचर की तरफ रिएक्ट करेगा, बट इस, इस ये तो बियरिश डेटा है कि यहाँ पर जाके बैठ गया, बट साथ में ये भी देखने को मिल रहा है कि बीस हज़ार पर भी आपका पुट राइटर बैठा है। जहाँ पर कॉल राइटर बैठेगा नो डाउट कोई दिक्कत नहीं है, बट पुट राइटर का बैठना फ्यूचर को सेल करने के इक्वल होता है, है ना। तो ये भी बैठा है और ये भी बैठा है। तो यहाँ पर अब कल देखते हैं कि कौन सा सपोर्ट या रेजिस्टेंस बिल्ड टूटता है एंड उसके हिसाब से हम जर्नी तय करेंगे। बट हाँ, सबसे अगर स्ट्रॉन्ग की बात करूँ तो अभी सबसे स्ट्रॉन्ग उन्नीस हज़ार छः सौ पर रेजिस्टेंस बिल्ड हुआ है फिफ्टी फाइव लाख।
यहाँ अगर मैं देखूँ 500 पर तो 46 लाख, बट यहाँ चेंजेस अगर आप देखोगे तो 43 लाख का चेंज है, यहाँ 28 लाख का चेंज है, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूँ रेजिस्टेंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। एंड अगर 500 पे भी देखूँ, ये 30 लाख है, ये 46 लाख है, बट हाँ आज का बिल्डअप देखूँ तो ये 28 और ये 23, काफ़ी स्ट्रॉन्ग राइटिंग हुई है 19,500 पे। तो अब 500 के नीचे किस साइड टूटता है या ऊपर किस साइड टूटता है, ठीक है, तो वो मैटर करेगा आपका कि कहाँ, किस साइड किस ट्रेंड को मार्केट रिवर्स करता है, ठीक है, या ट्रेंड करता है ना। कॉल पुट के लेवल अगर इंपॉर्टेंट लेवल की बात करूँ तो 650 काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। 640 के अराउंड आप पुट बाय कर सकते हो with S L of 20 point, ठीक है, इससे ज़्यादा पॉइंट नहीं देना, यानी उन्नीस छः सौ साठ पे आप निकल जाएंगे। सिमिलर वे में अगर मैं बात करूँ उन्नीस तीन सौ, और अगर आप पे कॉल ट्राई अटेम्प्ट बनता है, ठीक है, तो वहाँ आप अटेम्प्ट कर सकते हैं विद थर्टी पॉइंट एस एल, इससे ज़्यादा हम नहीं लेंगे सर। बट हाँ अगर ये रिवर्सल होगा तो आपको एटलीस्ट सिक्सटी पॉइंट लेना है, ठीक है। तो इस ये अगर आपका है तो फिर तो ही आप इसमें एंटर करना, अदरवाइज़ क्या होता है लगभग दस पॉइंट का एसएल देते हैं और दो पॉइंट का, का टारगेट लेके निकल जाते हैं, है ना, ये मत करना, ठीक है। या तो तीस पॉइंट का एसएल देना या साठ पॉइंट का टारगेट लेना, कम से कम भी तीस पॉइंट का एसएल देने की सोच रहे हैं हम तो कि कम से कम तीस पॉइंट का टारगेट तो लेके चलें, है ना। तो टारगेट और एसएल को वन रेशियो वन से कम तो लेके ही नहीं चलना, ठीक है। एग्रेसिव ट्रेडर की बात करूं तो उन्नीस चार सौ चालीस, ये मैं दो तीन दिन से बोल रहा हूँ कि उन्नीस चार सौ चालीस इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर चार सौ चालीस के अराउंड पैंतालीस चालीस के अराउंड दिखे तो केवल पंद्रह पॉइंट यानी उन्नीस चार सौ पच्चीस पे निकल जाना है। एसएल बता रहा हूँ, चार सौ पच्चीस पे आपको निकल जाना है और ऊपर टारगेट वही रहेंगे आपके पाँच सौ पच्चीस तक, ठीक है। सो पंद्रह पॉइंट का यहाँ एसएल बनेगा, ठीक है। बट ये एग्रेसिव के लिए, क्योंकि अगर फॉल होगा तो हो सकता है इस बार टूट जाए, कई बार तो इसने सपोर्ट लिया है, तो इसीलिए हम दस पंद्रह पॉइंट का एसएल लेके हम कोशिश करेंगे कि वहाँ से बाउंस हो, है ना। So that's about Nifty. Bank Nifty की बात कर लेते हैं। Bank Nifty में क्या डेटा बिल्ड हुआ है, तो Bank Nifty में अगर हम बात करें चौवालीस हज़ार पाँच सौ स्ट्रॉन्ग अगर हम बात करें तो स्ट्रॉन्ग तो नहीं है, बट हाँ एक सपोर्ट यहाँ बिल्ड हुआ है उन चौवालीस हज़ार पाँच सौ पे, और उसके बाद सब कुछ खाली है, कुछ नहीं है, फिर डायरेक्टली चौवालीस हज़ार पे सपोर्ट बिल्ड है, ठीक है। तो अगर इसके नीचे सर्वाइव करता है ना, ये नहीं कि नीचे गया वापस आ गया, वो चीज़ की नहीं बात कर रहे, बट हाँ आधा एक घंटा अगर इसके नीचे गुजार दिया तो फिर आपको एक अच्छी सी डाउनफॉल दिखेगा, ठीक है। सिमिलर वे में अगर हम रेजिस्टेंस की बात करें तो रेजिस्टेंस आपका डायरेक्टली पैंतालीस हज़ार पे तो रेजिस्टेंस है, उसके ऊपर यानी चौवालीस पाँच सौ पे रेजिस्टेंस है, जो डेटा है उसके कंपेयर में बात करें, चौवालीस सात सौ पे भी रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो ये तीन रेजिस्टेंस है। सपोर्ट की बात करें तो इसके बाद डायरेक्ट यही है और इसके बाद तियालीस पाँच सौ पे रेजिस्टेंस है, ठीक है। तियालीस पाँच सौ पे भी डेटा बिल्ड हुआ है, ठीक है। सिमिलर वे में अगर जैसे Nifty की बात की थी वैसे यहाँ बात करूँ तो यहाँ पर भी सेम चीज़ें देखने को मिली हैं। तियालीस हज़ार पाँच सौ का कॉल राइटर आके बैठ गया और छियालीस हज़ार पे पुट राइटर आके बैठ गया, यानी एज ए फ्यूचर। तो हो सकता है उन्होंने उसके साथ कुछ हेज किया हो, ऐसा सच नहीं है कि वो नेकेड बैठ गया है ना। तो उन्होंने जैसे छियालीस हज़ार का पुट राइटर ने इसको बेचा है छियालीस हज़ार को, तो छियालीस हज़ार को बेचा होगा तो कितने पे बेचा होगा, सोलह सौ रुपये, सोलह सौ पॉइंट, पंद्रह सौ तो डिस्टेंस ही है और सौ पॉइंट मान लेते हैं ज़्यादा ज़्यादा, नहीं तो पंद्रह सौ मान लो, है ना। और साथ में क्या किया होगा, साथ में अगर आ, हम बात करें तो चौवालीस पाँच सौ इसको खरीद लिया होगा, ठीक है। ये पंद्रह सौ पॉइंट और ये दो सौ पॉइंट, ठीक है। तो अल्टीमेटली तेरह सौ पॉइंट बचे उसके पास, है ना। अब मार्केट अगर नीचे गया तो उसका लॉस कितना होगा, केवल दो सौ पॉइंट का। और अगर मार्केट ने Rally दी, ठीक है, तो वो कितना बेनिफिट कमा सकता है, तो वो तेरह सौ पॉइंट तक का बेनिफिट कमा सकता है। तो इस वे में हो सकता है उन्होंने हेज किया, जो एक lakh call writer put writer बैठे हैं काफ़ी दूर वाली पोजीशन पे, ठीक है। तो इसको आप समझने की कोशिश करना, कोई डाउट हो तो कमेंट में कमेंट कर देना, ठीक है, मैं उसको और एक्सप्लेन कर दूंगा आप लोगों को, ठीक है। तो आ, हम यहाँ पर कहाँ call and put buy and sell कर सकते हैं, तो देखो चार सौ के नीचे दस मिनट सर्वाइव कर जाएगा तो फिर आप पुट बाय कर सकते हो, ठीक है। एंड अगर पाँच सौ के चार सौ नीचे जाए सुबह और पाँच सौ के ऊपर आके सस्टेन करने लगे तो यहाँ पर आप कॉल अटेम्प्ट कर सकते हो, नीचे जाते वक्त नहीं, ठीक है। इसमें क्या बताया मैंने कि नीचे जाए और फिर ऊपर आए, ठीक है, तब आप कॉल अटेम्प्ट कर सकते हो। और अगर नीचे जाए यहीं सर्वाइव करे चार सौ के नीचे तो फिर आप पुट ट्राई कर सकते हो फॉर this target and तियालीस हज़ार आठ सौ तक के टारगेट के लिए ईजीली मिलेंगे। अगर मार्केट इंपॉर्टेंट लेवल तोड़ेगा तो काफ़ी अच्छे टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। सिमिलर वे में पुट का अटेम्प्ट कहाँ कर सकते हैं, यहाँ आप कॉल करोगे और यहाँ आप पुट करोगे, पहला तो ये हुआ। यहाँ पर आपका एक कॉल अटेम्प्ट बनता है विद ट्वेंटी पॉइंट्स, इसमें ट्वेंटी नहीं होगा, इसमें फिफ्टी पॉइंट एस एल, ठीक है। चवालीस हज़ार रुपये कह देंगे नौ सौ अस्सी, वैसे कि तियालीस हज़ार नौ सौ अस्सी नहीं टूटना चाहिए, बट हाँ Banknifty है, छोटे मोटे मूवमेंट हो जाते हैं ना। तो नौ सौ पचास के लिए हम यहाँ पर कॉल अटेम्प्ट कर सकते हैं कि नौ सौ पचास एज एस एल लेके कॉल अटेम्प्ट कर सकते हैं। पुट अटेम्प्ट कहाँ बनेगा, तो पैंतालीस हज़ार पचास पे आपका पुट अटेम्प्ट बनेगा और यहाँ सौ पॉइंट का एस एल रहेगा पैंतालीस हज़ार एक सौ पचास का, ठीक है। और एक सौ पचास नहीं तो एक सौ तीस ले लेना, अस्सी पॉइंट ले लेना, और फिर टारगेट आपके एटलीस्ट एट फिफ्टी का रहेगा, है ना, एट फिफ्टी यानी पैंतालीस हज़ार पचास से एट फिफ्टी यानी टू हंड्रेड पॉइंट्स, ठीक है। तो target two hundred point, seventy point का एस एल, ठीक है। तो यहाँ एक बनेगा और कॉल आपका यहाँ बनेगा, ठीक है। कॉल आपका नीचे जाके ऊपर आएगा तो पैंतालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर पाँच मिनट सर्वाइवल पे बनेगा, और आपका चार सौ के नीचे रुकता है तो यहाँ आपका पुट बनेगा, ठीक है। आई होप, uh, लेवल आपके क्लियर होंगे। कुछ भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, आई विल ट्राई कि मैं सबके रिप्लाई ज़रूर दूँ, है ना। So, uh, thank you.